जैहिन दोस्तों मैंनी दीबेंचोहान आज हम करेंगे class 9 का 13.3 का question number 8 इसमें हमसे 50 शंकों को color करने का खर्च पूछा गया है और इसके measurement है व्यास बराबर है 40 तो R हो जाएगा 20 अब क्योंकि ये centimeter है तो इसको बनाएंगे meter यानि की 100 से कर देंगे भाग तो हमें मिलेगा 0.2 और H दिया गया है 1 तो सबसे पहले हम इसमें 83 उचाई निकाल लेते हैं यानि की L square is equal to H square plus R square ठीक है तो H है 1 और R है 0.2 दोनों का कर दिया है वर्ग ठीक है अब 1 का वर्ग होता है 1 और 0.2 का वर्ग होता है 0.04 ओके इन दोनों को plus करने पे हमें मिलेगा 1.04 तो अब हम निकाल लेते हैं L 1.04 किसका वर्ग है 1.04 वर्ग है 1.02 का क्योंकि हम L square निकाल रहे थे तो जब square इधर जाएगा तो root हो जाएगा ठीक है तो इसलिए हमें देखना है कि 1.04 किसका वर्ग है तो वो है वर्ग 1.02 का तो L हो गया 1.02 अब निकाल लेते हैं FRL अब इसमें हमें बोला गया है कि πाई ओ हम 3.14 यूज़ करें तो 3.14 को हम 314 बटे सो कर सकते हैं तो 0.2nya है तो इसको हम 2 बटे 10 कर देते हैं l हमा ़ाया है 1.02 बटे 100 हटाकर अब इन सब को जब हम गुणा करेंगे तो हमें मिलेगा 646 चबबन। और नीचे एक लाग ठीक है अब यहां पाच जीरो है तो उपर से पाच जीरो गिनके यहां लगा देंगे पॉइंट तो इस तरह से आंसर हो गया जीरो पॉइंट शेसो चालेज छपपन ओके अब हम निकाल लेते हैं पचास शंकू की वक्र सपाटी क्योंकि पचास के लिए पुछा गया ना हमसे तो इसलिए यह तो हो गई एक शंकू के लिए तो इसको हम गुणा कर देंगे पचास से क्योंकि हमें पचास का ही आंसर निकालना है तो जब हम इसको पचास से गुणा करेंगे तो हमें मिलेगा 32.08 ठीक है अब इसमें बोला गया है एक मीटर स्क्वयार कलर करने का खर्च है बारा रूपे तो इतने मीटर स्क्वयार यानि कि जो हमारा आंसर आया है उसको हम कर देंगे बारा से गुणा ठीक है इसको 32.08 इसको गुणा करेंगे बारा से तो हमें मिलेगा 384.34 रूपे इस तरह सी हाई question खतम होता है थैंक यू जय हिन जय भारत